एक्सरसाइज 2.1 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। Salil wants to put a picture in a frame. Salil एक पिक्चर को एक फ्रेम के अंदर डालना चाहता है। The picture is seven three by five centimetre wide और वो जो पिक्चर है उसकी जो चौड़ाई है वो seven and three by five centimetre की चौड़ाई है उसकी। To fit in the frame the picture can not be more than seven three by ten centimetre wide. लेकिन इस पिक्चर को इस फ्रेम के अंदर फिट होने के लिए ये जो पिक्चर है ना, ये सेवन थ्री बाय टेन से ज्यादा चौड़ी नहीं होनी चाहिए। How much should the picture be trimmed? तो इस पिक्चर को कितना काटा जाएगा? ट्रिम्ड का मतलब है कुछ काट के इसकी कटिंग करके इसे थोड़ा छोटा कर दिया जाएगा ताकि ये फ्रेम में फिट बैठ जाए। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये पिक्चर है और ये फ्रेम है। पिक्चर की चौड़ाई सेवन थ्री बाय फाइव है, यानी ये ज्यादा है। पिक्चर की जो चौड़ाई है ये ज्यादा है, लेकिन फ्रेम इससे थोड़ा कम है सेवन थ्री बाय टेन। तो पिक्चर को थोड़ा यहाँ से काट दिया जाएगा तो ये इसके अंदर फिट बैठ जाएगी। बस यही आपसे पूछा है कि इसको कितना काटा जाए। तो क्योंकि ये जो चौड़ाई है ज्यादा है और फ्रेम की चौड़ाई कम है, तो इस ज्यादा वाली चौड़ाई में से कम वाली चौड़ाई को हम माइनस कर देंगे तो कितना काटना पड़ेगा ये हमें मिल जाएगा। तो आंसर यहाँ से शुरू करेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे विड्थ ऑफ पिक्चर। पिक्चर की चौड़ाई कितनी है सेवन थ्री बाय फाइव, और ये जो वैल्यू है ये ज्यादा है। ज्यादा इसलिए भी है क्योंकि सेवन और सेवन तो सेम सेम है, लेकिन यहाँ पे थ्री बाय फाइव है और यहाँ पे थ्री बाय टेन है। यानी जब ऊपर सेम नंबर होते हैं या दोनों में थ्री और थ्री है ना, तो नीचे जो वैल्यू छोटी होती है वो बड़ा होता है। तो ये पिक्चर की चौड़ाई ज्यादा है, फ्रेम की चौड़ाई कम है। तो ज्यादा में से कम वाली वैल्यू को माइनस करते ही हमें जो काटना है वो पता चल जाएगा। तो picture should be trimmed seven three by five में से माइनस कर देंगे सेवन थ्री बाय टेन को। बस सिंपली ये सब्ट्रैक्शन का क्वेश्चन बन गया है। अब ये दोनों जो फ्रैक्शन है ये मिक्स फ्रैक्शन में दे रखे हैं, तो मिक्स फ्रैक्शन से पहले हमें इनको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में बनाना पड़ेगा। उसके लिए हम नीचे वाले को बीच वाले से मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और ऊपर वाले को प्लस कर देते हैं। तो थर्टी फाइव में थ्री प्लस करेंगे तो थर्टी एट हो गया। नीचे फाइव एज इट इज रहेगा, माइनस का माइनस। इसी तरह टेन सेवन ज़ा सेवेंटी, सेवेंटी में थ्री प्लस करेंगे तो सेवेंटी थ्री हो गया अपॉन में टेन। अब दोनों के जो डिनोमिनेटर्स हैं ये अलग अलग हैं, तो मुझे इसका एलसीएम निकालना पड़ेगा। फाइव और टेन का एलसीएम निकाल लेते हैं, तो टू से जाएगा, फाइव तो जाएगा नहीं, एज इट इज लिख देंगे। टेन टू से डिवाइड होकर फाइव आ गया। अब ये दोनों फाइव फाइव से चले जाएंगे, तो फाइव को फाइव से डिवाइड किया वन आया, फाइव को फाइव से डिवाइड किया वन आया। यहाँ पे टू इंटू फाइव यही आपका एलसीएम है, तो टू फाइव ज़ार हो गया है टेन।
तो एलसीएम टेन हो गया। तो अब इन दोनों की जगह, ये जो दोनों वैल्यूज है ना अलग अलग है, अब इन दोनों की जगह पे टेन बन जाएगा। अब यहाँ पे ये जो फाइव है इसको भी टेन बनाना है और ये जो नीचे टेन है इसको भी टेन बनाना है। तो इसके लिए हम ये दिमाग लगाएंगे कि फाइव को टेन कब बनाया जा सकता है, जब इसे टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहां से टू मल्टीप्लाई किया है तो ऊपर भी टू से ही करना पड़ेगा, तभी ये fraction इक्वल बनेगा। तो ऊपर ऊपर वैल्यू आ जाएगी थर्टी एट इंटू टू, आगे माइनस का माइनस, टेन को टेन बनाने के लिए वन से मल्टीप्लाई किया जाएगा, तो यहाँ वन से किया तो यहाँ भी वन से, तो ऊपर सेवेंटी थ्री इंटू वन रहेगा। बस अब इसको सॉल्व कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। थर्टी एट को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सेवेंटी सिक्स आ जाएगा, सेवेंटी थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी थ्री ही रहेगा, नीचे टेन एज इट इज। अब ऊपर इनका सब्ट्रैक्शन हो रहा है तो इन्हें सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। सेवेंटी सिक्स में से सेवेंटी थ्री माइनस किया तो थ्री आ गया और नीचे टेन आ गया। यही आपका आंसर है और ये सेंटीमीटर में, यानी three by ten centimetre. Three by ten का मतलब हो गया कि अगर पूरा ये पार्ट एक सेंटीमीटर है, ये दस पार्ट है, दस पार्ट मिलके पूरा ये एक सेंटीमीटर बन रहा है, तो इसके सिर्फ इतना पार्ट, यानी सेंटीमीटर का भी थ्री बाय टेन पार्ट जो है, इतना पिक्चर को यहां से काटा जाएगा, यहां से काट देंगे तो ये फ्रेम के अंदर फिट हो जाएगी। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।